हेलो बच्चों and welcome to the wonderful world of economics. Yes बच्चों, हमने स्टार्ट की है टी वाई बी कॉम के फर्स्ट सेमेस्टर का बहुत ही interesting chapter that is sustainable development. अब ये हमारे economy का एक नया गोल बन चुका है, जिसमें हमने देखा कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो यूनाइटेड नेशन ने बनाया, कब बनाया? सितंबर 2015 में। वो क्यों बनाया? क्योंकि मिलेनियम गोल ऑफ 2000 का जब सक्सेस हुआ तो उसके सक्सेस के बाद फिर उन्होंने सोचा कि कुछ ऐसे ग्लोबल गोल्स बनाए जाएं जिसको हम अपने आने वाले दिनों में अचीव करने की कोशिश करें, सब कंट्रीज़ मिलके, सब कंट्रीज़ यानी सब कंट्रीज़ एक साथ मिलके कोशिश करेंगे तो ये सत्रह सेवनटीन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं उसे हम अचीव करेंगे। जब भी हम बात कर रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट तो हमने बार-बार रिपीट किया है कि ये हमारे economy का बहुत ही इम्पॉर्टेंट मिशन है कि हमें अपने प्रेजेंट नीड्स को तो सेटिस्फाई करना है, अपने कंट्री के प्रेजेंट नीड्स को सेटिस्फाई करना है without compromising future needs of generation. तो ये सस्टेनेबल गोल्स क्या है हमने फर्स्ट पार्ट में देखा बच्चों, जिसमें हमने देखा कि economic ग्रोथ और डेवलपमेंट के इस जर्नी में हम सस्टेनेबल गोल्स को भी कैरी कर रहे हैं। और दूसरा कि india ने कौन से इनिशिएटिव लिए हैं to achieve these sustainable goals, वो हमने सेकंड पार्ट में देखा। आज हम देख रहे हैं कि ये जो हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको अचीव करने के लिए गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्रोग्राम्स बनाए, बराबर बच्चों हमने किया था। अब उसमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम था, वो था make in India programme, M I I यानी मेक In India programme. जब ये मेक In India programme की बात आती है तो आपके माइंड में एक लॉयन की पिक्चर जो है वो दिखाई देती है, क्योंकि वही उसका मेन लोगो है जिस पे लिखा हुआ है मेक In India. ये मेक In India जब हम देखते हैं तो उस मेक In India में हमारे economy में पहली बार कोशिश की गई कि हम अपने सस्टेनेबल गोल्स को अचीव करने की कोशिश करेंगे by conducting, by launching this programme. और इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने के लिए हमारे तीन प्रोग्राम बहुत ही सक्सेसफुल हैं। आज हम इस पार्ट में कर रहे हैं मेक In India प्रोग्राम क्या है, इसके ऑब्जेक्टिव्स और इम्पोर्टेंस क्या है, इसकी अचीवमेंट्स क्या-क्या हुई हैं। और लास्ट पार्ट में हम देखेंगे क्योंकि मेक In India के साथ-साथ जो हमने दूसरे प्रोग्राम जो थे स्किल india, इन्वेस्ट india, वो भी प्रोग्राम्स थे जो लॉन्च हुए और वो बहुत अच्छी तरह सक्सेसफुली जो है अचीव कर रहे हैं एक्सपेक्टेड गोल्स को। तो चलो बच्चों आज हम बहुत इजीली कवर करेंगे क्योंकि टीवाई के एग्ज़ाम में ये भी आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि explain make in India programme in India in a very easy way, as you know that simplicity is our main motto.
ना बच्चों, जब हम मेक In India प्रोग्राम की बात कर रहे हैं तो हमने क्या कहा कि इस प्रोग्राम के थ्रू हम अचीव करना चाहते हैं हमारे core goals, that is sustainable development goals. इसमें कोशिश की गई कि जितने भी हमारे मैन्युफैक्चरर्स हैं, चाहे डोमेस्टिक के हो या फॉरेन के मैन्युफैक्चरर्स हो, सबको कोशिश की जाएगी कि हमारे india में हर प्रोडक्ट बनाएं। यानी ये हमारे india के लिए एक प्राउड मोमेंट होगा कि हमारे प्रोडक्ट्स जो हैं मेक In India के नाम से फॉरेन कंट्री में बिके। यानी हम हर एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में, प्रोडक्शन में अपने आप को प्रूव कर पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट जो है वो हम बढ़ा पाएँ। यानी हमारा जो जीडीपी रेशियो है वो हम कोशिश करेंगे कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का वो रेज होना चाहिए अप टू 25% बाय 2022। ये हमारा टारगेट था। अच्छा, सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स में ग्रोथ नहीं बढ़ाने, जब प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी तो हमें स्किल्ड लेबर, एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़, उनकी भी ज़रूरत पड़ेगी। तो हमारा इसमें एक कोशिश थी कि एवरी ईयर इतने नंबर ऑफ इंडस्ट्रीज़ को हम ग्रो करें कि हर साल हमारी economy में ज़्यादा से ज़्यादा जॉब्स जो हैं वो हम प्रोवाइड करें। जैसे उन्होंने टारगेट रखा कि 2022 तक हमारी economy में 100 मिलियन जॉब्स जो हैं वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, एक अकेला मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर 100 मिलियन जॉब्स को क्रिएट करेगा। ना सिर्फ ये, जैसे डेवलप्ड economy है उनमें industrial sector, manufacturing sector, secondary sector में जो ग्रोथ रेट है वो 12 टू 14% है। हम भी अपनी economy में जो ग्रोथ रेट है वो 12 टू 14% लेके आएंगे। और प्लस स्किल डेवलपमेंट को ज़्यादा फोकस किया जाएगा, चाहे वो अर्बन एरियाज़ में हो, यानी अर्बन एरियाज़ में भी जो पुअर पीपल हैं या जो रूरल एरिया से माइग्रेंट होके हमारे अर्बन एरियाज़ में आते हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ की तरफ डाइवर्ट हो। इससे क्या होगा, इससे हेल्प मिलेगी फॉस्टर इंक्लूसिव ग्रोथ, जो हमारा टारगेट है, क्योंकि Sustainable Development Goals हमारी economy को इंक्लूसिव ग्रोथ देते हैं। और जब हमारे economy में एम्प्लॉयमेंट रेशियो बढ़ेगा, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का लेवल बढ़ेगा, इनकम बढ़ेगा, तो क्या होगा, इम्प्रूव होगा एम्प्लॉयज़ का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। तो इस तरह से हमारी ये कोशिश मेक In India प्रोग्राम जो बहुत ही पॉपुलर है उसको आज हम डिस्कस करें। पहले हमें लिखना है थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कि ये जो मेक In India प्रोग्राम है वो हमने क्यों बनाया। To achieve the economic growth and development government of India ने बना दिया, स्टार्ट किया कि कुछ ऐसे प्रोग्राम्स हो जो हमारे Sustainable Development Goals को अचीव करने में हमारी हेल्प करे। To achieve the economic growth and development, our government of India started some ambitious programs जो बेस्ड थे ऑन कोर प्रिंसिपल यानी main principles of sustainable development goals. और वो तीन प्रोडक्ट्स कौन से हैं, तीन प्रोग्राम्स कौन से हैं? एक तो है मेक In india जो आज हम कर रहे हैं डिटेल में। हमारा लास्ट पार्ट होगा स्किल india और इन्वेस्ट india, ये दोनों साथ में आते हैं बच्चों। स्किल india और इन्वेस्ट india ये दोनों क्वेश्चन साथ में आते हैं। ये हम लास्ट में शॉर्ट नोट के फॉर्म में करेंगे कि स्किल india प्रोग्राम क्या है और इन्वेस्ट india प्रोग्राम क्या है। तो हमारे ये तीन प्रोग्राम जो थे वो हाईली जो है वो पॉपुलर प्रोग्राम्स हैं। तो हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने के लिए हमारे गवर्नमेंट ने कौन से तीन प्रोग्राम बनाए? Make in India, skill India, invest India. Okay, अच्छा, उसके लिए हमने देखा कि सितंबर में स्पेशली ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 2014, डेट याद रखना बच्चों, 25 सितंबर 2014 को our honourable prime minister Narendra Modi ji ने इस प्रोग्राम को लॉन्च किया। और उसके लिए उसने कोशिश किया, हर कंट्री में उसने विज़िट किया और कोशिश किया कि हमारे यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग जो इन्वेस्टमेंट है, मैन्युफैक्चर सेक्टर जो है वो हाईली ग्रोथ करे। और उसमें भी हम पढ़ेंगे कि 25 मेन कोर एरियाज़ को उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया। ना सिर्फ उसको फोकस किया लेकिन उन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को सपोर्ट, सपोर्ट करने के लिए जो इनोवेटिव हमारे पास आइडियाज़ लगेंगे, यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है या रोबोस्ट हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो प्रोवाइड करने की कोशिश की। यानी बेटर हाईवेज़ की कनेक्टिविटी उन्हें अच्छा दिया, पोर्ट की कनेक्टिविटी हमने सागरमाला प्रोग्राम देखा, उसकी कनेक्टिविटी उन्होंने बेस्ट उनको दिया। नॉट ओनली दैट, लेकिन उसके साथ साथ जो वाटरवेज है वो भी उनको बेटर प्रोवाइड किए गए। एयरवेज है, एविएशन, उसमें भी काफ़ी फोकस किया गया, उसमें भी काफ़ी इन्वेस्टमेंट जो खास करके फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा अप्रोच किया। Our honourable prime minister he visited to each and every country. He motivated our Indians that they should invest in our Indian economy. और अभी हमारे indianeconomy में आप देख रहे हो इतना फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है कि मुझे याद आ रहा है कि हम इनफ्लो देखें जब से ये प्रोग्राम चालू हुआ है 2014 से, 2014 से लेके 2017 तक, यानी बिटवीन 2014 टू 2017, पता है हमारे indianeconomy में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कितना हुआ था बच्चों? यानी अनएक्सपेक्टेड था, इतना फंड्स हमारे indianeconomy में हुआ। इट वाज नियरली 161 यूएस का बिलियन डॉलर्स हमारे indianeconomy में इन्वेस्ट हुआ, जो उससे पहले नहीं हुआ था, लेकिन बाद में हमारे indianeconomy में हुआ क्योंकि उतना हमारे economy में माइंडसेट चेंज हो चुका था। और उसके अलावा एक बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर जो था वो हमने प्रोवाइडेड किया था। काफ़ी प्रोग्राम्स के थ्रू इनिशिएटिव लिए गए, नए प्रोग्राम्स और प्रोसेसेस हमने किया, ईज़ ऑफ डूइंग हमने किया, जिससे हमने काफ़ी रूल्स एंड रेगुलेशंस को हमने क्या कर दिया, सिंप्लीफाई, ताकि फॉरेन का जो इन्वेस्टमेंट है जब हमारे indianeconomy में आता है तो उसके लिए जितने भी ब्यूरोक्रेटिक फॉर्मेलिटीज़ को हमने रिड्यूस कर दिया।
तो ये भी सारी बहुत सारी चीज़ें थी जो हमने अपनी economy में किया, क्योंकि अगर हम लास्ट हम लोग देखेंगे हमारा एक और चैप्टर आएगा that is foreign direct investment, उसमें हम देखेंगे कि एक शॉर्ट नोट आएगा that is F I P B, यानी उसका पूरा प्रोग्राम जो आता है ये क्या है, एफ आई पी बी यानी फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड। इसका फंक्शनिंग क्या है, किस तरह से वो अचीव करता है टारगेट को, कैसे हमारे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जब indianeconomy में आता है किस तरह से वो उसको मॉनिटर करता है, इवैल्यूएट करता है। तो वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो प्रमोशन बोर्ड है एफ आई पी बी, ये फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अप्रूव करता है अप टू 5000 करोड़। लेकिन अगर 5000 करोड़ से ज़्यादा है, 5000 करोड़ से ज़्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, तो फिर उसके लिए एक सेपरेट कैबिनेट है, कमेटी है ऑन economic अफेयर्स, और उसमें भी स्पेशली हम देखते हैं D I P P, that is department of industrial policy and promotion, जो काफ़ी एफ डी आई में सपोर्ट करता है। बहुत जगह तो ऐसे था कि पहले रिस्ट्रिक्शन था कि हम मोर देन 51% फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, लेकिन अभी उन रिजर्व्ड एरियाज़ में भी हम देखते हैं हमारी गवर्नमेंट ने वो रिस्ट्रिक्शन, वो कैप हटा दिया है, यानी वहाँ पे भी मोर देन 51% यानी 100% हम लोग इन्वेस्टमेंट, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जिससे हमारी economy में इनकम, आउटपुट, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, एक्सपोर्ट हम ज़्यादा करेंगे, क्वालिटी बढ़ेगी, स्किल जो है उसको एक डेवलपमेंट मिलेगा और मेन है बहुत लोगों को जॉब मिलेगा। तो इस तरह की कोशिश किया गया with the help of make in India programme. तो let's see, it is launched by PM, that is Prime Minister Narendra Modi ji on 25th September 2014. Now, according to this program, उन्होंने क्या कोशिश किया? उन्होंने कोशिश किया as per this program to encourage domestic and foreign companies, भले हमारे देश की इंडस्ट्रीज हो या फॉरेन की इंडस्ट्रीज हो, to manufacture their products in India, ताकि हम बता पाए कि वो मेक In India प्रोग्राम है, यानी वो मेड In india, वो हमारे india economy में बनाया गया है। और हमारे india को हमें क्या बनाना था, एक इंडस्ट्रियल हब बनाना था, यानी हर एक इंडस्ट्रियलिस्ट चाहेगा कि उनके लिए बेटर ऑप्शन, एक बेटर प्लेटफॉर्म क्या है, india, जो एट प्रेजेंट बहुत अच्छा सक्सेसफुली लीड कर रहा है। To create the healthy environment for investment, यानी इस तरह से मेक In India प्रोग्राम को कैरी किया जाएगा कि फॉरेनर्स के लिए हमारी indianeconomy एक बेस्ट डेस्टिनेशन रहेगी to invest their funds in indianeconomy, और ख़ास करके 25 सेक्टर्स में।
अब बच्चों जब एग्जाम में आप लिख रहे हो तो ज़रूरी नहीं है वो 25 सेक्टर्स आप लिखो, कोई भी आप 5 7 लिख के आप एक्सेट्रा लिख सकते हो। अब कौन-कौन सी है, for your knowledge sake you should know it. क्या क्या इंडस्ट्रीज थी जिन पे ज़्यादा से ज़्यादा फंड्स जो हैं वो डाइवर्ट किए गए, इनको ज़्यादा जो ज़्यादा से है इम्पोर्टेंट दिया गया कि इन एरियाज़ में प्रोडक्टिविटी को, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस को, प्रोडक्टिविटी को हम ज़्यादा बढ़ाएंगे। जैसे हमने देखा फर्स्ट फर्स्ट ऑटोमोबाइल्स, यहाँ पे मेन कोर एरियाज़ है, ऑटो कंपोनेंट्स पार्ट्स जहाँ बनाए जाते हैं, एविएशन सेक्टर यहाँ पर मैक्सिमम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को फोकस किया गया। केमिकल इंडस्ट्रीज़, इसमें काफ़ी जो है बदलाव, टेक्नोलॉजी उसको मॉडर्नाइज किया गया। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज़, इसमें काफ़ी फंड्स जो हैं वो अब्रॉड से आने लगे। देन बायोटेक्नोलॉजी का सेक्टर हो, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में बहुत से डिफेंस के आर्म्स एंड अम्यूनेशन जो हम प्रीवियसली अब्रॉड से बनाते थे, now it is to be manufactured in our Indian economy. Then food processing जिसमें हम करेंगे 7 फूड मेगा पार्क्स जो हैं वो हमारे indianeconomy में बनाई गई। ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी आफ्टर 2014। देन हम electronic system design and manufacturing, इस पे हमने काफ़ी वर्कआउट किया। देन इलेक्ट्रिकल मशीनरी हो, लेदर इंडस्ट्रीज़ हो, माइनिंग इंडस्ट्रीज़ हो, पोर्ट्स हो, रेलवेज़ हो, ऑयल एंड गैस है, मीडिया और एंटरटेनमेंट, काफ़ी इन्वेस्टमेंट जो है वो मीडिया और एंटरटेनमेंट में और काफ़ी प्रॉफिटेबल सेक्टर रहा है। फार्मास्यूटिकल, इसने तो आपको मालूम है, यानी हमसे ज़्यादा आपको पता है कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ को इतना उन्होंने फोकस किया, इतना उन्होंने उसमें लेटेस्ट जो है वो टेक्नोलॉजी का सपोर्ट लिया कि हमारे मेडिसिन्स, हमारे जो वैक्सीनेशंस थे वो हमने देखा कि कोरोना के समय सुपीरियर प्रूव हुए as compare to even developed countries. तो फार्मास्यूटिकल कंपनीज जो हैं they are performing very well. Then space centres, उसमें देन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ हैं, थर्मल पावर है, हेल्थ सेक्टर है, टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी है, उसमें हमारी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो काफ़ी रिटर्न जो है वो अर्न कर रही है। रिन्यूएबल एनर्जी है, जैसे हम सोलर एनर्जी पैनल्स में देखते हैं, बायोगैस में हम लोग देखते हैं, तो काफ़ी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है, उसमें हमें काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। रोडवेज़ और हाईवेज़ की कनेक्टिविटी पे हम ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं ताकि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट मिले। देन आईटी सेक्टर और बीपीएम यानी business प्रोसेस मैनेजमेंट सिस्टम, इसको भी काफ़ी सपोर्ट किया गया। तो इस तरह से ये 25 सेक्टर्स जो हैं ये मेन कोर सेक्टर्स थे जिनको इतना इन्वेस्टमेंट और इतना प्रोग्राम्स के अंदर उनको सपोर्ट किया गया कि हमारा india क्या बनना चाहिए, एक इंडस्ट्रियल हब। यानी हर देश, हर कंट्री ये सोचे कि अगर इन्वेस्ट करना है तो बेस्ट ऑप्शन क्या होना चाहिए हमारे लिए, india होना चाहिए। नाउ हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ commerce है उन्होंने फ्रेम, फ्रेम किया, बनाया एक ट्रस्ट। कौन सी ट्रस्ट थी? वो ट्रस्ट थी I B E F. Full form क्या कहेंगे बच्चों? India's brand equity Foundation, India's brand equity foundation. क्यों? ताकि फोकस किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग कंसंट्रेट कर पाएँ फोर मेन की एरियाज। कौन सी चार एरियाज थी? नंबर वन, ये जो 25 मेन इंडस्ट्रीज़ हैं, इन सब पे हम कैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं, कहाँ इन्वेस्ट हो रहा है, किस तरह से उनको मॉनिटर करना है, किस तरह से फंड्स अगर फॉरेन से आ रहे हैं तो मैनेज करना है, ये सब उन 25 सेक्टर्स को हमें क्या करना है, मॉनिटर करना है। देन रोबस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, हमें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर हर एरिया, मैन्युफैक्चर्ड एरियाज को प्रोवाइड करना है। देन पॉलिसी के इनिशिएटिव और न्यू प्रोसेसेस हमें फ्रेम करने हैं। जैसे बहुत सी प्रोग्राम्स और पॉलिसीज़ हमने बहुत बच्चों डिस्कस भी किया है, तो डिफरेंट प्रोग्राम्स और पॉलिसीज़ जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर ने हमेशा से बनाते आए हैं। जो हमने initiatives, that is second part में पढ़ा था कि गवर्नमेंट ने कौन से इनिशिएटिव लिए for the success of these sustainable development goals. तो हमारे बहुत से प्रोग्राम्स हैं, वो इनिशिएटिव्स और न्यू प्रोग्राम्स क्यों बनाए गए, ताकि हमारे indianeconomy में हम इन्हीं गोल्स को अचीव कर पाएँ। जो हमारे एक्सपेक्टेड टारगेट्स हैं, जैसे हमने कहा कि मुझे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में मुझे 12 टू 14% ग्रोथ चाहिए, तो वो मिला। हमें 100 मिलियन जॉब्स जो है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स में प्रोवाइड करना है, वो हमें मिला। हमें अपने जीडीपी लेवल में मैन्युफैक्चर का कंट्रीब्यूशन 25% चाहिए, वो मिला। और स्किल डेवलपमेंट को हम ग्रो कर पाए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जो जॉब है हम वो प्रोवाइड कर पाए हैं। एम्प्लॉयज़ के इनकम को अब हम लोगों ने रेज किया है, इसकी वजह से standard of living of the people has been increase. तो ये हमें अचीवमेंट मिला है because of these new initiative and efforts taken by the government. और मेन है न्यू माइंडसेट, हमारा जो विजन है, हमारा जो सोच है, हमारी जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी सोच को ज़्यादा से ज़्यादा मॉडर्न विजन देना, वर्क कल्चर को चेंज करना, ट्रांसफॉर्मेशन, स्ट्रक्चरल चेंजेस जो हैं वो हमें चाहिए। तो ये हमारा फोर मेन एरियाज था जिसमें हमारा ये जो सेक्टर है, ये जो ट्रस्ट है, दैट इज़ IBEF यानी इंडियाज ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन जो है वो इसी पे चार मेन सेक्टर्स पे काम करेगा। नाउ ये जो हमारा मेक In India प्रोग्राम था, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे बच्चों, अब वो ऑब्जेक्टिव्स देखेंगे। अब ये भी objectives nothing but it is a complete revision, you know it very well कि क्या ऑब्जेक्टिव्स थे। पहला पहला हमें इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना था। We try to increase the investment in manufacturing sector, जैसे हमने अभी अभी 25 सेक्टर्स को ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया, तो उन हर सेक्टर्स में हम चाह रहे थे कि ना सिर्फ हमारे इंडियन इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएँ, लेकिन फॉरेनर्स भी इंटरेस्टेड हो to invest in these areas. तो हमें अपनी इन्वेस्टमेंट इन मैन्युफैक्चर सेक्टर्स में बढ़ानी थी। क्यों? ताकि हमारी economy की प्रोडक्टिविटी बढ़े और हमारी economy का एक्सपोर्ट भी बढ़े। सेकंड ये था कि इंक्रीज करना था जॉब क्रिएशन और entrepreneur.
हमने कहा हमने लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जॉब प्रोवाइड किया। जैसे मैंने कहा कि हमारा मेन टारगेट था कि to create the 100 million jobs in the manufacturing sector by 2022। लेकिन उसके साथ साथ हमें माइंड सेट भी बदलना था, चेंज करना था। पहले हम क्या सोचते थे कि पढ़ने के बाद we will do some services in corporate sector, लेकिन अभी हम लोग अलग डायरेक्शन में सोचते हैं। अभी हम सोचते हैं कि we will have our own startup, हमें अपना स्टार्टअप होना चाहिए। इसके लिए हमारा, हमारा जो सोच है, हमारा जो काम करने का तरीका है वो टोटली डिफरेंट हो जाएगा। यानी now we will become entrepreneur. अभी हम entrepreneur बनेंगे तो वही चाहिए था हमें। अगर entrepreneur बनेंगे तो we will provide the job to many other people, तो हमारा जॉब क्रिएशन भी बढ़ेगा और एंटरप्रेन्योरशिप भी बढ़ेगा। तो ये भी हमारा ग्रेट सक्सेस था बच्चों। देन है third, to promote the skill development. हमें स्किल डेवलपमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो सपोर्ट करना है। इसके लिए हम करने वाले भी हैं हमारा next programme skill India. Prime minister का जो स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करते हैं to skilled workers, talented workers, जिनको नॉलेज है उन्हें क्रेडिट की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना, उन्हें टेक्नोलॉजी टेक्निकल सपोर्ट, उन्हें असिस्टेंस जो है वो उन्हें प्रोवाइड करना, उन्हें एक्सपोर्ट करने के लिए अगर पैकेजिंग और स्टैंडर्डाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है वो उन्हें प्रोवाइड करना, सो that उनकी प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट लेवल दोनों बढ़े। तो स्किल डेवलपमेंट, इनोवेशन और हमें मेन अपने क्वालिटी को बेटर बनाना है, बेटर क्या बेस्ट बनाना है, तो हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स हमें अपनी economy में प्रोवाइड करना है, क्योंकि कंपटीशन लेवल है with the other countries, foreign countries, develop countries. तो हमें अपने जो ब्रांड है, अपने जो प्रोडक्ट्स है जो हम india में प्रोड्यूस कर रहे हैं, उनकी क्वालिटी का स्टेटस जो है, स्टैंडर्ड जो है, वो फॉरेन के से मैच करना है। तो हाई क्वालिटी गुड्स हमें प्रोवाइड करने हैं। नेक्स्ट है to promote the growth of manufacturing sector. तो हमें कोशिश करनी है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स में ग्रोथ बढ़ेगी, वो भी 12 टू 14% एवरी ईयर, हर साल बढ़ेगी, और इतना बढ़ेगी कि हमारे जीडीपी में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का कंट्रीब्यूशन कितना होगा बच्चों, हमने कहा 25% और इवन मोर देन दैट। तो ये कोशिश हमारी इस मेक In India प्रोग्राम्स के थ्रू ये टारगेट्स उन्होंने सेट कर दिए। नेक्स्ट जो है to improve the ease of doing business in manufacturing sector. ये तो हमारा ग्रेटर अचीवमेंट था बच्चों। ईज ऑफ डूइंग यानी हमारी economy में हमारी गवर्नमेंट ने कॉम्प्लिकेशंस को हटा दिया, जितने भी हमारे रूल्स एंड रेगुलेशन थे उनको रैशनलाइज कर दिया गया, सिंप्लीफाई कर दिया गया। ईज ऑफ डूइंग में अगर हम बात करें बच्चों तो हम लोगों को पता है कि जब 2018 में एक रिपोर्ट आई थी तो उस रिपोर्ट में हमारे india की पोजीशन अमंग द 190 कंट्री हमारा india वाज 100, 100 की पोजीशन पे था। लेकिन इमीडिएटली एक साल के बाद 2019 में 2019 में जब हमने रिपोर्ट देखा तो वही रिपोर्ट ने हमारे india को किस पोजीशन पे पाया पता है? एक साल के बाद ऑन सिक्सटी थर्ड पोजीशन पे। यानी इमीडिएटली हम इतने पोजीशन पे हमने ईज ऑफ डूइंग में फास्ट ग्रो किया। तो हमारा मेन पर्पस ये था कि जितनी भी फॉर्मेलिटीज़ हैं, कॉम्प्लिकेशंस हैं, उनको रिड्यूस करना, कि business स्टार्ट करने में हमें अपने जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, बिजनेसमैन, उन्हें सपोर्ट करना है, so that they can easily start and wide their branch. वो अपने ब्रांचेस को बढ़ाएं, अपने बिजनेसेस को एक्सपांड करें, मॉडर्नाइज करें, उसमें कैपिटल उन्हें ज़्यादा चाहिए तो उन्हें असिस्ट करना, टेक्नोलॉजी की उनके असिस्टेंट चाहिए हमें वो प्रोवाइड करना। तो ये सब चीज़ें जो है वो इस मेक In India प्रोग्राम ने प्रोवाइड किया। तो improve the ease of doing business in manufacturing sector. Next फिर हमने कोशिश किया to build best in class manufacturing infrastructure. हमें मैन्युफैक्चरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर वो भी उन्हें बेस्ट देना था, चाहे वो हाईवेज हो, ओके, चाहे हाईवेज दिया हमने, उन्हें बेटर कनेक्टिविटी दिया और वो भी हमने उनका टाइम एनर्जी जो था वो भी सेव किया, एक वाइडर एक ब्रॉडर जो है उनको हाईवेज़ की कनेक्टिविटी दिया। या पोर्ट्स हैं उनकी कनेक्टिविटी, डिफरेंट इंडस्ट्रियल एरियाज़ को हमने क्या किया, सागरमाला प्रोग्राम्स के अंदर उनको कनेक्ट किया। या एविएशन सेक्टर्स में हमने इतना चेंजेस किया, इतने सारे हमने एयरपोर्ट्स को कनेक्ट किया और एयरपोर्ट भी विथ रोड एंड रेलवेज़ के साथ कनेक्ट किया, ताकि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स में उनको कंप्लीट जो है वो सर्विसेज उनको हाई class लेवल की मिल सके। तो फर्स्ट class उन्हें मैन्युफैक्चरिंग जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर भी हमें बिल्ड करना है। देन टू मेक india एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब, यानी हर एक कंट्री के लिए india क्या होगा, फर्स्ट प्रायोरिटी होना चाहिए कि अगर हमें अगर बेटर चॉइस है हमारे लिए जहाँ से हमें अच्छे प्रॉफिट अच्छे रिटर्न मिलेंगे तो वो india होना चाहिए, जो हम प्रूव कर रहे हैं बच्चों। तो ये प्रूव हो रहा है। तो ग्लोबल हब हमें हर कंट्री के लिए प्रूव करना है। आप देख रहे हो एलन मस्क है from the Tesla, he is interested to invest more in in our indianeconomy. या हम लोग देखते हैं गूगल है, Sundar Pichai, he is interested to invest more in our indianeconomy. Why? क्योंकि india एक बेस्ट डेस्टिनेशन बन रहा है for the other countries to invest their funds in our indianeconomy. Then had to make India a preferred investment destination, चाहे वो पोर्टफोलियो में हो, चाहे वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में हो, या अगर इंडस्ट्रियल एरियाज में हो, यानी हर एरिया में India should become their first choice. यानी फॉरेनर सोचें तो पहला पैसा जो है वो india में इन्वेस्ट होना चाहिए और ये धीरे धीरे हो रहा है। We are getting success in this path. Next है to protect and attract, to protect and attract high level of intellectual property, क्योंकि हमें अपने ह्यूमन रिसोर्सेज को भी ज़्यादा से ज़्यादा जो सपोर्ट है, असिस्टेंस है, नॉलेज है, वो भी उन्हें प्रोवाइड करना है। उसके लिए उनको जो भी फंड्स चाहिए, उसके लिए भी हम लोगों को जो भी उन्हें प्रोवाइड करना है, ये सब उन्हें वहाँ पे प्रोवाइड करना है। और ये हम लोगों ने ग्रेट सक्सेस जो है वो हमने अचीव की है। हर एक सेक्टर में हम देखते हैं, कोई भी सेक्टर क्यों ना हो, एविएशन का सेक्टर हो, उसमें हमने ग्रेट सक्सेसमेंट जो है वो हमने अचीव की है। ऑटोमोबाइल्स में अगर हम लोग देखें तो ग्रेट सक्सेस जो है वो हम लोगों ने अचीव किया है। तो ये सब हम अचीव, अभी रिसेंटली हमने देखा चंद्रयान थ्री हमें हम लोगों ने जो है लॉन्च किया, great success because of high level of intellectual property. बच्चों ये ग्रेट सक्सेस के एग्जाम्पल्स हैं, तो यही हम अचीव करना चाहते हैं। तो this is the thing. Next है achievement of make in India programme. अब मेक In India programme में अचीवमेंट क्या हुआ बच्चों, ये भी सब आप लोगों ने प्रूव कर दिया है। पहला पहला तो हम देखते हैं ईज ऑफ डूइंग, यानी ईज ऑफ डूइंग में हमने देखा हमारा india जो है वो वर्ल्ड लेवल पे अपना लेवल को इम्प्रूव करता जा रहा है। जैसे आपके बुक में एग्जाम्पल है 2018 का रिपोर्ट, वो क्या कहता है, डूइंग business, ये रिपोर्ट आया था 2018 में, 2018 में। उन्होंने क्या दिया था रैंक हमारे india को, india को रैंक दिया था हंड्रेड पोजीशन आउट ऑफ 190 कंट्री। लेकिन एक साल के बाद, यानी अगर मैं 2019 की रिपोर्ट अगर मैं बच्चों कहूँ तो उसमें हमारे india का जो पोजीशन है 100 नहीं सिक्सटी थर्ड पोजीशन है। इतना लेवल हम लोग जो है ऊपर जंप करके आए। तो इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट। ये हमारी अचीवमेंट थी कि हम सीधा 100 से सिक्सटी थर्ड पोजीशन पे ऊपर आ गए। तो इस तरह से हमारा india इतना बिजनेसमैन को, मैन्युफैक्चरर्स को, एंटरप्रेन्योर्स को सपोर्ट कर रहा है कि you should start your business. आपकी जितनी फॉर्मेलिटीज़ हैं, रूल्स रेगुलेशन है, वो बहुत हमने सिंपल कर दी है। Next the F D I, foreign direct investment, उसमें भी हमने देखा जो कॉम्प्लिकेशंस थी डी आई पी पी ने, यानी डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रियल पॉलिसी और प्रमोशन ने क्या कर दिया, कम कर दिया, ताकि easily जो है फॉरेन से पैसा जो है वो हमारे economy में चाहे ऑटोमेटिक रूट से आए या गवर्नमेंट के अप्रूवल से आए, लेकिन easily हमारे economy में जो हमारी कैबिनेट के हमारी सिस्टम है और economic अफेयर्स, फॉरेन अफेयर्स, ये सब मिनिस्ट्री जो है वो बहुत easily हैंडल कर लेते हैं। तो इसके लिए एफ डी आई जो है वो भी हमारे indianeconomy में बहुत ज़्यादा है, जिसे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया कि ये प्रोग्राम बच्चों कब चालू हुआ, ये प्रोग्राम चालू हुआ ऑन ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 2014। अब अगर आप ध्यान दोगे कि अप्रैल 2014 से लेके मार्च 2017 तक, इन तीन सालों में हमारे indianeconomy में जो एफ डी आई का इनफ्लो हुआ, जो मैंने आपको बताया 161, अगर एग्जैक्टली बताऊं तो 60.79 यूएस बिलियन डॉलर्स हमारे indianeconomy में इन्वेस्ट हुआ। ग्रेट एग्जाम्पल, हमारे indianeconomy में इतना फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है दे आर इंटरेस्टेड, बिकॉज ये क्या है, एक हमारा india क्या बनता जा रहा है, एक better destination for foreign investors कि हमें यहाँ पे india में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करना। देन हम लोग देख रहे हैं कुछ स्पेसिफिक सेक्टर अचीवमेंट। अब वो स्पेसिफिक सेक्टर अचीवमेंट में बच्चों क्या है, मैंने कुछ ऐसे पॉइंट्स लिखे हैं जो मैंने कंप्लीटली आपको नोट्स में इजीली प्रोवाइड किया हुआ है। क्या दिखता है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन हमारे economy में बढ़ी, इतनी इंडस्ट्रीज़ को हमने सपोर्ट किया ताकि इलेक्ट्रिसिटी की शॉर्टेज नहीं हो, ज़्यादा से ज़्यादा हम इलेक्ट्रिसिटी जो है वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स को प्रोवाइड कर पाएँ, रूरल एरियाज़ को प्रोवाइड कर पाएँ, ताकि हर एरियाज़ में हम इंडस्ट्रियल सेक्टर्स को सपोर्ट कर पाएँ। तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन बढ़ा बाय 5.8%। सेकंड, जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज थी उनका तो ग्रोथ बहुत ट्रमेंडस दिखा है, बहुत ज़्यादा दिखा है, और 15%। और कोरोना में हम लोगों ने हमारा india जो एक जीत की लेवल की तरफ आगे बढ़ा और बहुत ही सक्सेसफुली उसने इस प्रोग्राम को जो हमने इस प्रॉब्लम को हम रिसॉल्व कर पाए, वो because of this pharmaceutical industry. तो pharmaceutical industries grow by 15%। Next है FDI in aviation sector. Aviation sector में इतना एफडीआई बढ़ गया, 6 गुना ज़्यादा, 6 टाइम्स मोर, इतना ज़्यादा एविएशन जो में सेक्टर में इन्वेस्टमेंट फॉरेन से आया। नेक्स्ट जो है 7 मेगा प्रोसेसिंग फूड पार्क्स, क्योंकि हमें फूड प्रोसेसिंग में हमने देखा बच्चों ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना था, तो 7 मेगा प्रोसेसिंग फूड पार्क्स जो थे वो हमारे indianeconomy में स्टार्ट हुआ, जिसने काफ़ी सपोर्ट किया इन प्रोवाइडिंग द जॉब्स, और इससे मैन्युफैक्चरिंग का जो कंट्रीब्यूशन था इन द जीडीपी वो भी काफ़ी अच्छा था। नेक्स्ट है 1.5 लैक्स, 1.5 लैक्स एमएसएमई सेक्टर्स जो थे, यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस जो है, इतने यूनिट्स जो थे, इतने नंबर ऑफ न्यू इंडस्ट्रीज जो थे वो हमने स्टार्ट किया। क्यों? ताकि हम 11 लाख लोगों को जॉब प्रोवाइड कर पाएँ। तो 1.5 लैक्स जो थे, इतने एमएसएमई सेक्टर्स जो थे हमने रूरल एरियाज में प्रोवाइड किए ताकि रूरल एरियाज में भी इंडस्ट्रियल सेक्टर ग्रो हो, वहाँ पर भी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को एक सपोर्ट मिले, जो हमने स्पेशली एक सेपरेट चैप्टर जो है वो कल कंप्लीट किया हुआ है एमएसएमई सेक्टर, यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, जिसका कैपिटल भी जो है वो भी लाइट रहता है, हम लोग देखते हैं, और इसमें हम प्रोडक्टिविटी देखते हैं वो भी ज़्यादा रहता है। ये सब जो है एमएसएमई सेक्टर्स हैं वो easily हम किसी भी एरियाज़ में हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं। कैपिटल भी लाइट है, इसमें ज़्यादा टेक्नोलॉजी की भी ज़रूरत नहीं रहता है, लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री है, जॉब easily जनरेट हो सकता है, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, और मेन थिंग रहता है अनएम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम रिड्यूस होगा, यानी हमारे economy में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा, पॉवर्टी कम होगा। तो ये एमएसएमई सेक्टर में भी ज़्यादा से ज़्यादा इस प्रोग्राम ने कॉन्ट्रीब्यूट किया।
लास्ट पॉइंट है वेरियस डिफेंस के प्रोडक्ट्स, वो भी हमने कोशिश किया क्योंकि हमारा मेन ये था कि जो डिफेंस है, डिफेंस के भी प्रोडक्ट्स हैं, आर्म्स एंड एम्यूनिशन जो है वो हम अपनी economy में खुद बनाएं। जो हमारे फाइटर प्लेन्स हैं, एयरक्राफ्ट्स हैं, अभी they are now manufactured in our Indian economy, वो हमारे उनके जो पार्ट्स हैं वो हम अपनी indianeconomy में जो है वो मैन्युफैक्चर करें। So this is our achievement, वो हमारा अचीवमेंट है। तो these are the specific कुछ अचीवमेंट्स थी जो हमने यहाँ पे आपको फाइव सिक्स पॉइंट्स में बताए। एक तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की कैपेसिटी 5.8% बढ़ गई। देन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ उन्होंने ग्रो किया बाय 15%। अगर एफ डी आई एविएशन में देखें 6 टाइम्स ज़्यादा हो गया। 7 बड़े बड़े मेगा प्रोसेसिंग पार्क्स जो थे, फूड पार्क्स जो थे वो बढ़ाए तो बट नेचुरल आपकी एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। देन 1.5 लैक्स जो है वो एम एस एम ई सेक्टर्स और ज़्यादा बढ़ गए और उन्होंने 11 लाख लोगों को एम्प्लॉयमेंट दिया। और बहुत से जो डिफेंस के आर्म्स एंड एम्यूनिशन के प्रोडक्ट्स थे वो हमारे indianeconomy में, मैंने पहले ही कहा हम चाहते थे मेक In india, हम हर चीज़ india में बनाएं, फॉरेनर्स भी अपने प्रोडक्ट्स को india में बनाएं। इससे क्या होगा, एक हमारे लेवल का ब्रांड जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे जब बिकेगा तो बटर नेचुरल गुडविल तो india का ही बढ़ेगा। तो ये मेन पर्पस था जिसकी वजह से हमने इन 25 इंडस्ट्रीज़ को मेन हमने इम्पोर्टेंस दिया ताकि हमारा india क्या बनना चाहिए, एक इंडस्ट्रियल हब। यानी हम चाहते थे मेक In india को क्या बनाएं, ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब, एक प्रेफर्ड इन्वेस्टमेंट का डेफिनेशन, डेस्टिनेशन और हाई क्वालिटी का इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अवेलेबल होना चाहिए। और इसके लिए हम लोग क्या चाहते हैं, न्यू इनिशिएटिव्स गवर्नमेंट लेती है, बहुत से जो टेक्नोलॉजी है उसका सपोर्ट लेती है और सबसे ज़्यादा हमारा माइंड सेट इससे चेंज हो रहा है। और प्लस गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है बहुत ही लेटेस्ट मॉडर्न जो है इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी एडवांस टेक्नोलॉजी हर एक एरिया में हमें वो प्रोवाइड कर रही है। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट बट easy क्वेश्चन है जो आपके टी वाई लेवल पे बच्चों हमेशा पूछा जाता है। था ना easy जो हमने कंप्लीट किया कि मेक In India प्रोग्राम क्या है। ओके बच्चों, so if you like this video you can share with your maximum friends, and if you want my handwritten notes, the link is given in the description box. Thank you.